कि इत का चांद तो में ही हूं और इक्साइट भी हूं आज मैं अपना लाइफ का फर्स्ट हाइडरा फेसियल कराने जा रही हूं तो वह पे जाकर में देखती हूं कि मैं शुट कर पाती हूं की नहीं कर पत जो भी होगा हो तो मैं आप लोग को से सेर करूँगी और बिफोर का मेरा पिक्स ऐन बिक्स का मैं यही हूँ मैंने सिफ संस्क्रीम लगाया है और थोड़ा को थोड़ा सा प्रेजेंटेवल के लिए थोड़ा सा istik लगा लिया है और nothing else मैंने कुछ नहीं लगाया है so अभी मेरा face आप लोग देख लो फिर में जब after जब करा के आऊंगी तो पता चलेगा before after में hydro facial कराने से क्या skin में क्या improve हुआ है क्या मुझे result मिला है वो सारे चीज में share करूंगी और कितना package कितना prize है वो सारे चीज बाद में आप लोग को मैं बताऊंगी तो अभी मैं चलती हूँ और आप लोग भी साथ में so guys मैं आ गई हूँ डॉक्टर की क्लिनिक पे अभी मैं थोड़ा से wait कर रही हूँ क्योंकि अभी मेरा time turn मतलब मेरा आया नहीं है और यह सारे treatment यहां पे होते है electric का कुछ भी पता नहीं क्या क्या so यहां यहां पे मैं आ गई हूँ और यह रहा hydrofacial का जो भी machine machine whatever first time मैं देख रही हूँ वैसे तो मैंने add में बहुत बत देखा था first step जो मेरा cleansing का है process वो शुरू कर रहे है और मेरा हाथ दुख रहा है क्योंकि मैं tripod लेके नहीं आई हूँ और एक चीज़ जो यहां पे problem मुझे हो रही है वो है light का light इतना ज़्यादा मतलब हलका light है कि बहुत ही dark dark हर चीज़ दीख रहा है but yes यह आपको मदर doctor के पास आई हूँ तो light तो ज़्यादा कुछ होगा नहीं तो expect नहीं कर सकती हूँ so यह second step चल रहा है कि यह massage कर रहे है बहुत अच्छे से मेरा skin को यहां पे आपको massage tool भी use करते है पर मैंने वो सारे चीज़ यूज नहीं किया क्योंकि मुझे need नहीं था मेरा skin को सारे चीज़ नहीं था तो मैं बोली मेरा हाथ से ही करवा दो so यह सारे process अभी चल रहा है देखते है third step में क्या करते है third step जो अभी हो रहा है वो hydra tool यूज कर रहे है इस hydra tool से आपके skin में जितना भी dirt से जितना भी गंदेगी है वो सारे चीज़ इससे clean करते है आपको skin को बहुत अच्छे से hydrate करते है जो भी गंदेगी पुरा एकदम निचो और के लेके आता है ऐसा feel होगा आपको जी कोई ऐसा जो vacuum cleaner नहीं होता है घर में जो गंदेगी अपका clean होता है पुरा same मुझे तो वैसा भी feel हो रहा था आपके nose पे ये सारे जो dead cells जो होता है जो blackheads जो whiteheads सारे चीज़ को इससे remove होता है जो की मेरा nose में नहीं था तो फिर भी करना तो पड़ेगा ना इतना पैसा जो लिया है तो ये clean कर रहे थे आपका जो skin है थोड़ा से red हो जाता है क्योंकि normal सा बात है इतना जो थोड़ा से effect लगता है और सारे चीज़ जो process सुरू होता है तो उससे थोड़ा से skin आपको red हो जाता है बट ये painful नहीं है एक दम आपको कुछ समझ में नहीं होगा बट आपको समझ में आएगा कि आपके skin में कुछ तो हो रहा है और इसका जो एक sound है ना उससे आपको अच्छा लगेगा कि यहाँ भाई कुछ तो में करा रहे हूं अच्छा तो ये पूरा skin के उपर depend करता है कि कितना time तक ये आपकी skin में देना पड़ेगा तो अभी बहुत अच्छे से मेरे स्कीन अच्छा हाइड्रेट फील हो रहा है एंड येस में बहुत अच्छे से इंजॉय कर रही हूं अब बारी है ऑक्सिजन इस्प्रे गन करता सच्छे गन के जैसा ही काम कर रहता है आपके इसकीन में पुरा इस्प्रे किया जाता है ये पूरा पूरी डिपेंड करता है कि आपके इसकीन में क्या चीज का प्रब्लम है टैनिंग ये पिग्मेंट इसने पिंपल से एक्ने मर्ज के लिए करा तो क्या है और एक चीज के लिए लिक्वेड रेडी किया जाता है और ये बहुत ही अच्छा बेनफिट होता है इसमें एंटेजिंग का काम करता है ब्राउन स्पोर्ट जो रहता है उसको रिडियूस कर बहुत अच्छा में अच्छा पिल हो रहा है जैसे घुके को खाना मिल जाता है है कि मिल गया है सो गोँख अभी तब तो ऑच्छा ही लग रहा निया सर्थ हो यह जो एड मसें सटे Christ स्थो एड लॉड हुशने देख संथ कर रहा है उसके बाद ही लीड लैट इसमेंस है तो यह लाइट में स्सथा मैं बोल उसके बहुत सारा तो यह भी डिपेंड करता है कि आपको क्या नीड है आपको रेड लाइट का नीड है ब्लू का पिंक का योलो का पता नहीं और क्या क्या तो मेरा पिगमेंटेशन हलका सा है जो मेरा इसपॉट है इसलिए मुझे रेड लाइट दिया गया तो वह 20 मिट रखने के बाद अब मेरा स्कें में जो एप्ला हो रहा है वह बिलिंग यह गाइस यह बहुत լौहरत पार्ट है यह पीलिंग मेरा शिलीशन मतलब जो है क्या नहीं है क्या रेजल दिख रहा है मैं तो अपने अपको देख उतना अच्छे से नहीं पा रही हूँ क्योंकि पता है मैं फोन को ना जैसे पकड़ी हूँ मतलब बहुत ही अनकमफोर्टबल सिचोएशन है ऐसा नहीं है कि मेरे साथ में मेरा कोई दोस जा रहा है कोई हे मैं करूंगी ताकि मेरे दोस्तों को आप लोगों को इनफोर्मेशन मिल सके ताकि आप लोगों को हेल्प मिल जाए और आप लोगों को बहुत सारे चीज इससे इनफोर्मेशन मिल जाएगा तो आप को करने में डिसाइड कर पाओगे कि आपो लोग करोगे कि नहीं करोगे और अभी मुझे थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा इसको पुरा सुकने के लिए छोटा सा मुझे पंखा दे दिया पंखा फ्यान वाटेबर जो भी बोलो और देखो फाइनल रेजल में तो खुस हो ग चुछ कि मेरा फुलिंग शुरू हो गया है infect deal निकल रहा है एयन डेट two beta 2 में पूरा इस साइड का साइड का मेरा और अ्रेड़ी निकल रहा वाए पर इसको थोड़ा में तो आल्मोस्ट 70-80% मेरा औरेडी हर जगा से निकल रहा था एंड फोरेट में तो बहुत जादा ही मेरा निकल रहा था मतलब पूरा एकदम गोलगोल हो चुका है जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो तो मैं इसको हाथ से थोड़ा से क्लीन करने की कोशिस कर रही हूं क्यो इस आत मैं सोच रहे थी पूर निकल जा contest कैसे पूरा निकल है एसा लग़िए मुएब कर दो निकलने के लिए पर इतना अच्छा लग रहा था इसको निकलने के लिए क्यूकि मैं बहुत खुस हो रहे थी कि मेरा इसकीन का जो भी सद्बबं था जो भी मतलब जो कर स pen शनव कितना फर्क है है कि नहीं तो यह जागा मेरा पुरा बेबी इसके नभी होगी इसको बहुत अच्छे करने है असलम आलेकुम कैसे आप लोग आप सब लोग अच्छे होंगे विलकम और विलकम वैक टू मैं चैनल आप सब को ईद की बहुत-बहुत मुबारक बार आप सब क्यो गायर्ड आप लोग खुछ रही है अलपक आप लोग को सारे खुछी उसे नमाज है आप लोगों ने देखा मेरा हाइड्रफेसियल के जर्णी था तो यह अच्छा था और मेरा नाइक था कि इद से पहले हाइड्रफेसियल कराने का बहुत टाइम से मेरे प्लैनिंग था त इस गायज आप बहुत खुछ हुए अच्छी लग रहा है तो किसको अच्छा नहीं लाएगा चलो वीडियो में आगे बढ़ते हैं तो हाइड्रफेसियल का जो मेरा एक्सप्रेस था बहुत ही अच्छा रहा है मेरा इसकीन का आज 5 देज हो गया है फोर देज तो चला गया पूरा जो पील है वो निकल गया है पूरा इसकीन का ओन लेयर पीलिंग हुआ है आप लोग ने देखा होगा कैसे एकदम इसकीन का पील कर रही हूं तो अच्छा था बट मैं एक चीज आप लोगों को बोलें कि मैं ऐसा नहीं कि हाइली रेकमेंड ऐसा कुछ नहीं है क्यू इसकीन को अच्छा मैंने टें करने के लियैं करते हूं सी आपवगों का लिसा किसे उसले सहल हुआ हाई्टर Midwestern इस ही हौा कराना तो और दिल्ल है तो करा सकते हैं कि एक्सपरिमेंट करा सकतो है इसा कुछ नहीं है इसकाँ अच्छा ही रेजल मिलता है और जिसकी ब्राइट टू भी जो है उन लोग के लिए तो यही कि को क्योंकि जो इसकी में जो इंस्टन जो आता है जो मतलब चमक आता है वह तो दुलन के लिए ज़रूरी है यह बट आप लोग टेन डेज पहले कराना वह बेटर रहेगा या फिस सेवें डेज पहले ऐसा नहीं कि साधी कल है दो तीन दिन पहले करा लें नहीं मत कराओ क्योंकि वह जो हर एक हर एक जो क्लिनिक होता है सबका प्रोसेस थोड़ा बहुत अलग होता है किसी किसी का फॉर स्टेट थ्री स्टेट किसी के सेवें एट बहुत है क्योंकि हाइडर फेसियल का कॉस्ट दो हजर से लेके सुरू होके 10,000-10,000 से सुरू होके 15,000 तक भी जाता है और मैंने जो मेरा जो में लिया है मैंने इसको इंक्लूट किया है हाइडर फेसियल को जस्ट एक्स्परिमेंट मुझे करना था अचली मुझे अपने इसकिन के लिए कुछ और टीटमेंट करवाना था मेरा जो प्रॉब्लेम है तो वह तो मैं बाद में बताऊंगी तो उसके साथ वह फाइब मैं मैं लिया है और 6 package था तो मैंने 6 sitting में मैंने क्या है हाइडर फेसियल करें किया है क्या है इतना इतना पॉपुलर है बला तो अच्छा ही है इस तो मैं आपको ज़रना हुं करना है को युद्स data is healthy अच्छा लगता है जैसे कि जएसा चांद राथ है तो जैसे कि आश्यक्षी चांद राथ और ने Whilst it was okay Вас अब इस्था कटें एक तो निस्हें 21 जवां डищ ओप मेरा नोज पे नहीं है तो जो प्लेट में जो ब्लाक हेर्ट हुआ चिपक चिपक के निकालता है मैंने सचा में खुद को क्यों इतना तकलीप दो तो वह सारे चीज में मैंने तो पहले आप लोगों को दिखा दिया हैORA इदेगया होता है तो फानी यह कि अच्छे लगेंगे बट का सवीडे प्रोधा में से रेड नहीं होगा है समझें मेरा बात कुछ येस हाइडर फेस्ट छिया करनेसे गोरे काले काले से गोरे लिभी होंगे तसहें है कि यह कुछ नहीं है अपकार क्रपार भुष्टव करता हैं इसलिया फर्क नजार आता है फ्रक नज़र तक बीcle में प्रीफटव spectacle n जो गंदीगी रहता है जो डेट्स घ्राइट दिो कि प्रोब्लेम रहता है वह सारे ओ घ्रैट्स अइस कि लिए घुर DRS प्रोब्लेम्स आती जाएंगी हम लोग करने से स्कीन का इंप्रूव होता है घ्लोई हो जाता है उसको अगर आप मेंटेन करोगे जैसे डॉक्टर ने मुझे बोला अगर जैसे मैं आज हैड्राफिजियल करवा लिया इसको अगर मैं मैंटेन करूँगी तो यह ग्लोव मेरा मन तक मेरे लाश्ट करेगा और मन तक मेरे ठीक रहेगा उसके बाद तो कोई भी चीज था ऐसा ने पर्मिलेंट तो कुछ नहीं कि एक बर करा लिया गया है जिसे फनिचर में धूल मिटी पढ़ती रहते हम लोग सफिद करते चमकता रहते वैसे इसकीन भी ऐसा है प्रॉब लोगों तो कराना चाहिए थोड़ा से अच्छा लगता है धुलन पर है कि नहीं आप लोग कमेट में जरूर बताओ कि क्या है आप लोगों कैसा लगा नहीं लगा और एक चीज आप लोगों को बोलना है मेरी बेहनों मेरे दोस्तों मेरे भाई जो भी देख रहे हो लाइक अब तक के लिए मैं आप लोगों करते ही आप लोगों तक पहुत जाए नोटिफेक्षन आजाए कि देखो समरीन का वीडियो आज तो आ गया है तो देश अना प्यार मुझे भी दो इद का टाइम है इदी मुझे चाहिए रिदी में मुझे आप लोगों से लाइक चाहिए चाहिए और सब्सक्राइब भी चाहिए तो कर दो ठकट ठक चलो तो फिर नेक्स वीडियो में फिर मिलेंगे और अब तक के लिए मैं आप लोगों को यही चीज एक चीज बोलना चाहूंगी कि जो लोग बहुत टेंसल लेते हैं ना कि इसकीन के लिए कि इसकीन में ऐसा वा गल्ती कर रही हूं या फिर कर रहा हूं तो वह सारे चीज को सुधारो धीरे धीरे सब कुछ ठीक हो जाए एक टाइम था जो में भी बहुत सारा प्रॉब्लेम्स होता था में भी सोसी तीक मेरा ऐसा कैसे होगा तो मेरा कुछ नहीं हुआ क्योंकि मेरा अंदर खुद को प्र प्रॉब्लेम नहीं है अभी अलहमदोलिल्ला इसलिए मैं एक्स्टर्नल कुछ भी जब एपलाई करते हूं चाहे हो क्रीम हो प्रोडक हो हो मेट रेशिपी हो या फिक कोई भी चीज जैसे मैं एपलाई करते हूं तो मेरा उत्तुरंत रिजल डिखता है क्योंकि रिजल इसल साथ मैं आऊंगी तब तक के लिए आप लोगों को अभी अल्लाहाफीज इद में इंजाई कीजिए बहुत सब्सक्राइब तीन दिन दिन दबा के खाऊ बच्छोटा दिन डिटॉक्स करना मत भूलना वाड़ी को चलो मिलते हैं फिर नेक्ट वीडियो में